नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, आपके साथ मैं हूं अफीफा मलिक। भारत में चीतों का इंतजार अब खत्म हुआ। साउथ अफ्रीका से आ रहे चीते शनिवार सुबह भारत की जमीन पर कदम रख चुके हैं। पहले नामीबिया से भारत आ चुके आठ चीते और अब साउथ अफ्रीका के भारत चीतों के आने से देश भर में Animal Lovers में खुशी है और इस प्रोजेक्ट को लेकर सारी तैयारियां की जा चुकी हैं, हर तरह के इंतजाम हो चुके हैं। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच हुए एमओयू के मुताबिक ये चीते अब भारत में प्रवेश कर चुके हैं। शनिवार को दक्षिण अफ्रीका से चीते इंडियन एयरफोर्स की C seventeen globe master flight से Madhya Pradesh के ग्वालियर पहुंचे। ग्वालियर एयरबेस पर अफ्रीका से आए चीतों का मेडिकल चेकअप भी किया जाएगा। अब इन सभी चीतों को एम सेवनटीन हेलीकॉप्टर से Madhya Pradesh के kuno national park ले जाया जाएगा। चीतों को लेकर आना बेशक एक बहुत ही चैलेंजिंग और बड़ा काम है। हर बात का ख्याल रखते हुए चीतों को रास्ते में ड्रिप से हाइड्रेट किया गया और उनकी कॉलर फिटिंग को भी चेक किया गया। भारत में अफ्रीकी cheetah project की बात 2009 से चल रही है। पीएम मोदी ने पिछले साल अपने जन्मदिन के मौके पर यानी 17 सितंबर को नामीबिया से आए आठ चीतों को कूनो में छोड़ा था। भारत और साउथ अफ्रीका में जनवरी 2022 में एक एमओयू साइन हुआ था, जिसके तहत शनिवार को साउथ अफ्रीका के बारह चीते भारत आए। बारह चीतों में पांच मादा चीता है और सात नर चीते हैं। सभी चीतों को kuno national park पहुंचने के बाद क्वारंटीन किया जाएगा और हर तरह की तैयारी करते हुए चीतों के लिए दस क्वारंटीन बाड़े भी बनाए गए हैं और एक बाड़े में चीतों की जोड़ी को रखा जाएगा। नामीबिया के आठ चीते और साउथ अफ्रीका से आए बारह चीतों के बाद अब kuno national park में कुल मिलाकर अब बीस चीते हो जाएंगे। चीतों के kuno national park पहुंचने पर सीएम शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र सिंह चीतों को क्वारंटीन बाड़े में छोड़ेंगे। वहीं चीतों के आने से देश भर के Animal Lovers काफी एक्साइटेड हैं। अभी के लिए इतना ही, जुड़े रहें Aaj Ki Khabar के साथ।